जहिंद मित्रो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि परिवर्थन जो होता है वह क्या होता है अगर आपको ये परिवर्थन लीखा हुआ अगर अच्छा से दिख रहा है बड़ा बड़ा तो जल्दी से बता दीजेगा कि बड़ा दिख रहा है तो गाइज आज के लेक्शन में में परिवर्तन के बारे में भाद करने वाले हैं दोस्तों क्या होता है कि कभि काल मेरे किताबों में आपके किताब्तन परिवार्तन हर जगह आती है इस वीडियो बनाने का मकसद यह नहीं कि छोटे-छोटे क्योल बनाते हैं आप डिमांड कीजिए, मांग कीजिए, तभी ना बनाने का होसला बुलंद रहता है तो जली मीत्र आज के इस संदार लेक्चुर को देख लेते हैं कि आज हम परिवर्तन का मतलब और क्या हो सकता है तो दोस्तो इसको समझने के लिए सिंपल सा आपको धारा लेते हैं आज से दोस्तो आपके घरों में जब खाना बनता है दोस्तो जब खाना बनता है तो पानी थंदा रहता है तो पानी थंदा रहता है तो क्या वह गरम हो जाता है जिहां दोस्तो वह गरम हो जाता है और दोस्तों एक्जामपल जिसे मीटी समझ रहे हैं मीटी से दोस्तों इंटा का बनाना दोस्तों एक परकार का परिवर्तन है और दोस्तों पक्का के घर है और उसको गिर जाना ये भी एक परिवर्तन है समझें। ज्सेसे बीज समाझ रहे हैं वीज और यह भी अउकुरित निकलना धान ज्याहए है छोटा रहता है आपको एक तरह कोई पोधा कोई तरह से वह भी परिवर्थन हुआ है क्लिय कि के परिवर्तन समझने के लिए और सिंपल पहंडा लेने का तरीका है। दोस्तों आपके घरों में सबजी हैं धिया होंगे। दोस्तों सबजी छोटा से जाते हैं तो कल वड़ा हो जाती है फ़्यम नंधन को बढ़ा हो जाती है। तो चलिए दोस्त, आज के इस लेक्चर में इतना ही, नहीं समझ में आया होगा तेया रिजर्टर बताना, यतनी छोटी सी बाते तो सब को पाता होती है, तो चलिए दोस्तो, वीडियो समापते होगा,